Hello friends, BSTC first year second year का फाइनलाइजेशन को लेकर के नया नोटिफिकेशन जारी हो गया है। उन्नीस फरवरी से अट्ठाईस फरवरी के बीच आपका फाइनलाइजेशन होने वाला है। इसको लेकर नोटिफिकेशन मैंने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दिया है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसके नोटिफिकेशन की पीडीएफ का लिंक दिया हुआ है। डिस्क्रिप्शन कैसे ओपन करेंगे, Video के टाइटल पर क्लिक करेंगे, टाइटल पर क्लिक करते डिस्क्रिप्शन ओपन होगा, वहाँ पर कुछ जरूरी लिंक्स आपके दिए हुए हैं, उधर से आप पीडीएफ इसकी डाउनलोड कर पाएंगे टेलीग्राम चैनल पर जाकर के। इस Video में आपके सवालों के जवाब हम देने वाले हैं। एक सवाल था कि क्या फाइनलाइजेशन इसी टाइम पीरियड के बीच में होगा या फिर वापस से डेट्स बढ़ेगी। इसको लेकर के आपके पोर्टल पर नए बदलाव हुए हैं, उनको हम देखेंगे और भी आपके सवालों को लेकर के इस Video में हम बात करने वाले हैं। तो हमेशा की तरह Video को पूरा देखिएगा ताकि आपके सारे डाउट्स दूर हो सकें, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के लिए। सबसे पहले हम चलते हैं आपके शाला दर्पण पोर्टल पर और यहाँ पर जो नए बदलाव हुए हैं उनको देखते हैं। यहाँ पर आना है आपको स्टूडेंट लॉगिन पर, आप जैसे क्लिक करेंगे इधर तो इधर आप देखेंगे नया ऑप्शन यहाँ पर ऐड किया गया है, इवेल्युएटर लॉगिन, मूल्यांकन लॉगिन का यहाँ पर किया गया है। और यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो इधर जो भी आपका मूल्यांकन लेने आएंगे तो उनको एक यूजर नेम और एक पासवर्ड यहाँ पर प्रोवाइड करवाया गया है। तो उसको इधर से लॉगिन करते ही आपके डिटेल्स आ जाएंगे, जिस भी कॉलेज में आप हैं तो उधर की डिटेल्स आकर के फिर आपका मूल्यांकन यहाँ से किया जाएगा उनके द्वारा। तो अब आप ये श्योर हो गए हैं कि इसी टाइम पीरियड के बीच में फ़िलहाल जो बदलाव हो रहे हैं उनके हिसाब से लग रहा है कि इसी टाइम पीरियड के बीच में उन्नीस फरवरी से लेकर के अट्ठाईस फरवरी के बीच ही आपका फाइनलाइजेशन कंप्लीट हो जाएगा। कुछ फर्स्ट ईयर के अभ्यर्थी अभी भी फाइनलाइजेशन से अनजान हैं, तो वो कह रहे हैं कि क्या हमारा अलग अलग दिन यानी कि उन्नीस फरवरी से अट्ठाईस फरवरी के बीच में लगातार फाइनलाइजेशन होगा? तो ऐसा नहीं है, एक डे आपकी कॉलेज फिक्स करेगी, उसी दिन आपका फाइनलाइजेशन होगा, अलग अलग कॉलेज में अलग अलग दिन पे। जिस दिन कॉलेज आपको बुलाएगी उसी दिन आपका एक ही दिन में फाइनलाइजेशन कंप्लीट हो जाएगा। एक दिन में भी आपकी पूरी कॉलेज के सभी विद्यार्थियों को, जैसे BSTC 1st year में सौ अभ्यर्थी हैं, लड़के लड़कियां सौ हैं, तो सभी को एक साथ बुलाएंगे और दस दस बीस बीस मिनट एक बच्चे का वहाँ पर टाइम लगेगा, तो उस टाइम पीरियड में ही आपका फाइनलाइजेशन कंप्लीट हो जाएगा। उस दौरान आपकी इंटर्नशिप की जो आपको डायरिया मिली है वो भर करके आपको जमा करवानी है, उसी टाइम जमा होंगी। और जिन अभ्यर्थियों का कॉलेज ने अपना जो इंटर्नशिप कंप्लीट होने का सर्टिफिकेट अगर नहीं जमा करवाया था तो वो आपको उसी टाइम पर जमा करवा देना है। ये सब कुछ बातें आपको ध्यान रखनी है। और फाइनलाइजेशन को लेकर के मेरे अपने एक्सपीरियंस को लेकर के मैंने आपको पिछले Video में भी बताया है कि आपको फाइनलाइजेशन किस तरह से अरेंज करना है। देखिए, सेकंड ईयर वाले अभ्यर्थी कॉलेज के सभी हाव भाव से अब अवगत हो चुके हैं, जान चुके हैं कॉलेज के हाव भाव को, और भली भांति जान करके अब वो चालाक हो गए हैं, तो अपना काम बनाना वो समझ चुके हैं, तो उनको ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है। बट फर्स्ट ईयर के अभ्यर्थी अभी भी भोले हैं, कॉलेज के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है उनको, या फिर फाइनलाइजेशन के बारे में जानकारी नहीं है, तो उनको लेकर के मैंने अपने एक्सपीरियंस के अनुसार पहले ही एक Video बना रखा था, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उधर आप देखिएगा, कमेंट बॉक्स में भी लिंक दिया हुआ है, तो वहाँ से मेरा जो अपना एक्सपीरियंस है फर्स्ट ईयर के फाइनलाइजेशन को लेकर के और सेकंड ईयर के फाइनलाइजेशन को लेकर के, तो उससे आपको थोड़ा आइडिया हो पाएगा कि किस तरह से आपका सारा दिन उस फाइनलाइजेशन वाले दिन पर क्या क्या आपके साथ में होने वाला है, तो वो Video देख लीजिएगा। Viva के लिए महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर के भी हमने कुछ दिन पहले ही एक Video अपलोड करा हुआ है, तो उसका लिंक भी मैं नीचे दे दूंगा, तो उसको भी आप देख लीजिएगा ताकि आपका फाइनलाइजेशन से संबंधित डाउट्स कोई भी ना रहे।
और Final Lesson को लेकर के चार्ट या फिर मॉडल बनाने को लेकर के भी काफ़ी अभ्यर्थी अभी भी परेशान है कि हमें अपना टॉपिक नहीं मिल रहा है। मान लो आपको संज्ञा का टॉपिक मिला है, संज्ञा इस तरह से आप सर्च करेंगे, संज्ञा Final Lesson मॉडल, आप इधर मॉडल भी डाल दीजिए, सर्च करिए, पाठ योजना संज्ञा की आपको मिल गई है। सेम यही आपको पाठ योजना बनानी है और संज्ञा के जो प्रकार हैं उनको लेकर के आपको अलग-अलग ट्राई करना है कि कौन सा चार्ट आप इस तरह से बनाएंगे। जैसे मान लीजिए कि आपने क्या डाला, यहाँ पर डाल दिया संज्ञा, आपने यहाँ पर लिखा, इधर संज्ञा के जो प्रकार हैं वो आपने मेन मेन डाल दिए और इन प्रकारों को भी जो सब प्रकार हैं, छोटे प्रकार हैं, उनको आपने मेंशन कर दिया और एक एक इनके उदाहरण डाल दिए, ताकि आप अगर जब, अ, जो पाठ पढ़ाना शुरू करेंगे तब आप बच्चों को समझाएंगे तो आप आसानी से आप भी बच्चों को समझा पाएँ और बच्चे भी उस टॉपिक को, उस संज्ञा को प्रॉपर जिस भी संज्ञा की आप बात करेंगे तो उसे वो समझ पाएँ। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है, अलग-अलग जो मॉडल चार्ट है उनको आपको ध्यान रखना है। अब काफ़ी ज़्यादा अभ्यर्थियों को यहाँ पर फेयर प्ले का मिला है, तो एफ ए आई आर और प्ले आप सर्च करेंगे। देखिए मैंने पहले भी कर रखा है, इधर से आप करेंगे fair play lesson plan, lesson plan आप सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा इंग्लिश फेयर प्ले, इंग्लिश का फेयर प्ले एक्सप्लेनेशन। इस तरह से आप देख सकते हैं, जिस भी Video में आपको समझ में आए, जिस भी Video में कंप्लीट एक्सप्लेनेशन के साथ में ढंग से बता रखा हो और शॉर्ट में बता रखा हो जिससे आपका काम बन जाए, तो उस Video को प्ले करना है। उधर से PDF मिल जाती है तो अच्छी बात है, नहीं Video को पॉज कर करके आपको अपना Final Lesson कंप्लीट कर लेना है। और आपको ऐसे मेन मेन पॉइंट्स देखने हैं जिनसे आप चार्ट बना सकें। अब चार्ट एक तो हो सकता है कि आपको फ़ोटो आपको डालनी पड़े, जैसे मान लो आपको किसी झरने का मिला हो या फिर नदी नालों को प्रेजेंट करने का मिला हो या फिर जंगल को प्रेजेंट करने का मिला हो, तो आपको वैसा कोई चार्ट आपको ढूंढना है, कोई फ़ोटो देखनी है आपको इंटरनेट पे और उसको प्रिंट करवा लेना है रंगीन, तो वो आपको फ्रेम में डाल देना है। अगर मान लो आपको किसी महान आदमी के बारे में, जैसे महाराणा प्रताप के बारे में, विवेकानंद के बारे में, इस तरह से किसी के बारे में मिला है तो उनकी फ़ोटो आप ले लेंगे रंगीन। और या फिर आपको मान लो संज्ञा का, मॉडल्स का, आर्टिकल्स का, इस तरह का कोई मिला है तो फिर उनके आपको प्रकार खुद ही ड्रॉ कर लेना है एक बड़े पेज पे और फिर उसको फ्रेम करवा लेना है। सौ दो सौ रुपये में ही आपका काम हो जाएगा। कॉलेज वाले क्या करते हैं, पाँच सौ हज़ार रुपये लेकर के आपको कॉलेज से ही प्रोवाइड करवा देते हैं। ज़्यादातर बच्चों से दो हज़ार तीन हज़ार रुपये भी ले लेते हैं। तो वैसा कोई पैसे आपको नहीं देने हैं, बिल्कुल फ्री में आपका काम, फ्री में तो नहीं होगा, मतलब उससे काफ़ी कम पैसों में काम हो जाएगा, सौ दो सौ रुपये में काम हो जाएगा आपका। और आपको Final Lesson के लिए शुभकामनाएं। Final Lesson को लेकर के मैंने पहले भी काफ़ी सारे वीडियोज़ में आपके डाउट्स दूर कर रखे हैं और कुछ ज़रूरी जो वीडियोज मैंने चैनल पर डाल रखे हैं उनके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में डाल दिए हैं, उनको देख करके आप अपने डाउट्स दूर करिएगा। फिर भी कोई डाउट रहता है, कोई समस्या रहती है तो कमेंट करना, आगे के वीडियोज़ में उस पर बात करने की पूरी कोशिश करेंगे। इस Video में दोस्तों इतना ही। Thank you for watching this video.